गुस्ताख चीन कब सुधरेगा? कब खत्व होगी? चीन की चाला किया दोक्लाम विवाद के बार गलवान खाटी और अब तवांग छड़म 2023 में चीन का क्या होगा? देखिए सिर्फ धर्मग्यान पर नमस्कार, धर्मग्यान के दर्शुकों का स्वागत है मैं आपके साथ कविदार आना और मेरे साथ हमेशा के तरह है अचारे महिंग श्रमाईजी, आपका स्वागत है सार जन्यवार कभी दर्शों को साधा नमस्कार वोड़ोसमोल चीन अपनी विस्तारवादी आदत से मजबूर है एक ऐसा हमारा पड़ोसी देश है जो अपनी साजिशों से अपनी शातरगिरी से कभी बाज नहीं आता उसके बाद भारत और चीन के बीच युद जैसा कोई बड़ी जंग तो नहीं चड़ी लेकिन एलसी पर कई बार दोनों देशों के सेनाव के बीच हिंसक जड़पे हुई और 14 के बाद तो देखें डोकलाम विवाद आपने देखा होगा गलवान घाटी में जो हुआ वो आपने देखा होगा अब हाल फिल हाल में तवांग में अलुनाचर प्रदेश के तवांग में जो एलसी पर जो खुनी जड़प अभी हुई है दोनों देशों के जवानों क समय इन दो देशों के लिए कैसा रहेगा दो देशों के संबंधों के एक तरफ शी जिंपिंग है चीन के राष्ट्रपती और दूसी तरफ हमारे देश के प्रदान मंजी नरेंद्रम बोदी दोनों आपस में एक सशक्ष नेता है ताकत वर नेता है विश्वस्तरिय नेता ह में डो देशों का भवीषयब आगे क्या कहता है महींजी से जानते हैं महींजी एक बात जो हमसे देखा गिया है की एइस पजिस्तर से हिंसक जटपे होती है दोनों सेनाए आमने सामने आ जाती हैं वहां से उनका जो ग्लोबल टाइम सक बारे सरकार एक बार वह भारत के खिलाव बोलता है यहां भारत के लोग भी उनके खिलाव वोलते हैं चीन के बारे में चीन की कुल्बी में शनी अश्टम भाव में और मंगला जो है सपतम भाव में बैठाव बैठाव है रही या किसी और देश को परिशान नहीं करेगा तो उसकी इस विचारदार्स पार उसकी इस बात परय विश्वास नहीं किया रहा होता क्योंकि श्यानी और मंगल की सिती इस कदर खराब है कि चीन के पडोसी देशों के साथ संबंद जो हैं कभी भी कोई खास अच्छे नहीं रह पाएंगे अगर एक दो देशों को छोड़ दें तो अरिकतर देशों के साथ इनके संबंद इनकी विचार धरायां की जो नीती है उ अभी जो है चीन के गया नक्षत्र बहुत ही खराब हैं और कहीं ना कहीं वह बीच बीच में या तो उनके सेना के अध्यक्ष या कोई भी इस तरह की हरकते करते हैं कि संबंद खटास पैदा होई जा दिया भारत के साथ जी और जैसे कि आपने पडोसे मुलकों के साथ एक म आगे भी रहता है मैं आपसे जाना चाहूंगी कि मोदीचे के निर्टतमें अब इन दो देशों के रिष्टे कैसे रहेंगे अब 2023 में देखिए अगर बात करें वहां के जो जो राष्टपती है शी जिन पिंग है उतो एक लंबे समय तक ही रहेंगे अभी और वहां पर हमन कि नितियों को वहां के लोग भी जो है अब कहना चाहिए उनको नापसंद आ रही है वहां विरोध प्रदशन भी हुए है कि वहां स्थितियां खराब से खराब होती चलियेंगी अगर बात करें आने वाले आठ से दस समय जो है इतना भेतर अभी नहीं रहने वाला है जहां चीन जो है अपनी हरकोते से कभी बाज आने वाला नहीं है कि शनी मंगल की परिसिति उसको दगाबाज धोकेबाज बनाती है और हमेशा कुछ ना कुछ शडियंतर करने का चीन का परियास रहता है या दूसरे को कहना चेह दूसरे देश की सीमाओं को हड़पने का परियास या कही ना कही वहाँ अपना दबदबा बनाने का परियास यह करते रहते हैं और यह ऐसी ही चलता रहेगा लेकिन दोनों देशों के बीच में कोई बड़े युद की आशंका इस तरह के खतरे के बादल कोई नजर रहते वे नजर नहीं आ रहे हैं एक दूसरे के किलाब ची करके क्या लगता है कुछ इसी तरह की स्ट्राइक अगर भारत क्या चीन पे भी कर सकता है मोदी जी चीन को सबक सिखाने के लिए को बड़ा कदम उठा सकते हैं भाविशे में 2003 में कि मोदी जी पर शैनी की दशा चल रही है तो कुछ ग्रह दशा एसे भी होती है जब इनसान कुछ ऐसे फैसले लेता है जिसको एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता देखिए अगर दोनों देशों की घरह सिद्धी की बात करें तो वह इस तरह के हालात कोई नजर नहीं आ रहे है इन दो देशों के बीच में कि भविश्य में कोई चोटे-मोटी यूड़की वी आशंका आ. Sikh ये कोई रिखिकिस जुट्राइक या कि स्ट्रह कोई वाद विवाद वह अलगर है नैंगी यह की आश्म पे दाब समय bt लिय ए 152 अब के बाद अंतरे चीन को काफी में कसाा करना करना पड़ेगा और काफी विवत्ती जो है चीन में रहेगी तो चीन के लिए जो वर्ष है 2023 जो है वो बड़े किसी कहना चाहिए बड़े संकट से कमने रहेगा आने वाला और आभी तो इतना कोरोना ही फैला है इसको निकलने भी बहुत समय लग जाएगा लेकिन बाद में 22 अपरेल के बाद से ज देखने को मिलेगी कोई ना कोई वाड विवाद कोई ना कोई ब्यान-बाजी विप्रीथ परिस्तिति का माहूल बना रहेगा एक डर का माहूल समी लोगों के मन में भी रहेगा लेकिन ऐसा कुछ हो गा नहीं कि कोई बढ़े परिशानी आया या यूट के अहालात बने तो ये थे में समय जे जिनसे मैंने जाना कि मौजूदा स्थिति को देखते हुए भारत और चीन के रिष्टे अब आगे अगामी 2023 में कैसे रहने वाले हैं इसी के साथ हम दोनों को दीजे जाज़त नमस्कार कर दोलों हएकाँ जो पार्क जो भारत